कि हेलो एवरीवन आप सभी का स्वागत आपके अपने यूटूब चैनल एक्टिव एकडमी की ओनलाइन दुनिया में और हम जो चला रहे थे वो साइंस की प्रिविएस येर की सीरीज चल रहे थी जिसमें अमारी थ्रड सीरीज अब आपके सामने प्रेजेंट है और हमारी थ आप यानि जिसकी वीमा M L2 T-2 है तो बहुतिक आ जैको आय म जी मां कई आम कई दे उसको कैसे करते हैं तो मीजर करने के के लिए हम कैसे करेंगे उसको M1 L2 T-2 M क्या होता हम मास होता है जैसे के जीवेगरा में ल क्या होता हम लैंग्ध वगरा होती है L2 है यानि मीटर्स स् सुरief यहानिकि एसी sehen तो यह किसका मात्रक उता गाईज इनमेंशे हैं तो देखते हैं पहला हाफ़ आपका है किया गया कारिय दूसरे है आपका संभेग तीसरा उपसिन आपका उपस्ण क्या होने जाएंगे कि लिए उतहे है गया कारी य८ंसीड cambi टू तो हमारा option कौन सा इसमें right रहने वाला guys किया गया कारी हमारा option right रहने वाला अब इसका explanation देख लेते हैं explanation में पहले बात कर रहे हैं कि बोती ग्राशी की विमाएं या उनकी घात भुती ग्राशी की विमाएं उन घातों वे ग्हात आंकों के को कहते हैं जो उन राशियों को व्यक्त करने के लिए मूल राशियों के पर निर्भर रहती है मूल राशियों पर मूल राशियों जैसे कि मैं बात करें M यानि की मास, L यानि लैंग्ध, T यानि किसम है तो अगर इन पर रह रही है विमाएं तो यानि हमने अभी भी बता है ML और T अब इनके घात के रूप में घात यानि कितने इनके पद हैं जैसे हमने बात कहा है कि हमने केजी और मिटरी स्क्वाइर मिटरी स्क्वाइर और सैकेंड स्क्वाइर ठीक है तो अब इसको आप ML और T के रूप में किसके रूप में लिख सकते हैं तो बात करते हैं कारी कारी क्या होता है बल होता है द्रुमान गुणा त्वर्ण जैसे हम बल की बात करें तो किया गया कारी जो होता है वो बल गुणा में विश्थापन होता है ठीक है यस यस ओके बात करते हैं बल की बल होता है M1 L2 T-2 और बात करें विस्थापन की विस्थापन होता है उसको L से रिप्रेजेंट करेंगे अगर आप दोनों को कम्बाइन करेंगे तो क्या बनके बनाएगा अपने को जो विमा मिलेगी वो बनेगी M1 L2 T-2 जो कि हमारा आंसर रहने वाला है यानि क्या गया कारी है क्लियर हुआ गाईज ये चलते हैं next question की ओर next question क्या करेंगे कि किसी पिंड की कारी करने की चमता जो होती उसको क्या करेंगी किसी पिंड की कारी करने की जो सक्ति कहलाएगी और C option आपका गाईज समवेग या D option आपकी उर्जा तो देखो दोस्तों कारी करने की जो चमता होती है और उर्जा आपको कई रूपों में मिलती है गतिज उर्जा है इस्तितिज उर्जा है यांद्रिक उर्जा है पेशी उर्जा है बहुत से उर्फों में मिलने वाली रासा है निक उर्जा है तो इन चारों में सा option हमारा D है वो बिल्कुल राइट हो जाएगा किसी पिंड की कारी करने की चमता को क्या क्या आजाता गाई उर्जा का आजाता है मूह कर दें next question क्योंड next question हमारा क्या करा है next question करा है कि माचिस की डिब्बी की सताय से जब माचिस की तिली टकराती है जब माचिस की डिब्बी होती है माचिस की डिब्बी की सताय से जब तिली टकराएगी तो उड़जा का कोन सा रूप एक सम्किली लोग के रूप में प्रजुलित होता है बई जब आपके पास माचीस होती है और एक पास माचीस की स्टिली है जो आप उसके उपर जब गिस्ते हैं तो उससे पहले तो आपके पास आग या कोई भी फायर थी वो थी ही नहीं लेकिन जैसे आप उसको लेते हैं जलाते हैं गिसते हैं आपको एक चिंगारी की रूप में आग उत्पन ओती आपके सामने तो उसमें क्या होता जो 12 की तीली के उपर माचिस की तिली के उपर जो पदार्थ चिपका हुआ था वहीं किस में कनवर्ट हो जाता वो फायर में कनवर्ट हो जाता यानि हमारे पास जो उर्जा इन में से किस रूप में थी हमारे पास क्या इस्थिती जूर्जा थी क्या हमारे पास गती जूर्जा थी क्या आप लोगों के पास राशानिक उर्जा थी या आपके पास वाई उर्जा थी कौन सी उर्जा ने कनवर्ट होके आग का रूप ले लिया तो हमारा इप्शन में ओप्शन हो जाएगा राशानिक उर्जा जो माचिस के उपर जो लेप लगा हुआ था वो एक रासानिक केमिकल था एक रासानिक पदार्था जो किश में परिवर्थित हो गया है रासानिक उर्जा से उस्मा उर्जा में परिवर्थित हो गया है यानि रासानिक उर्जा भी एक प्रिकारी की उर्जा है अगर उर्जा का यहां रूप पदार्थों के मद्द रासानिक रूप से संचीत रहता है उर्जा का वहां रूप जो पदार्थों के रूप में क्या रहता है रासानिक रूप से संचीत रहता है पदार्थ के अनुओं स्क्राइब होता है यह किलिर हुआ करते हैं नदी का बैता हुआ जल किस प्रकार की उर्जा सन्वेहन करता है किस प्रकार की उर्जा को प्रदर्शित करता है वहता हुए सब्सक्राइब करें और विदूत उर्जा का रूप है या फिर आपकी गतिज उर्जा का रूप है तो उर्जा होती है इस्तितिज उर्जा और गतिज उर्जा कोई भी पदार्थ है तो कोई भी पदार्थ वह अपनी स्थितिज के कारण जैसे यह पैन है इसी जगहें पर रोक रखा इसको या अब इसकी अंदर उज़ा है अब जैसे चोटूंगा उपरसे गिरेगा अगर कोई भी नीची इसके नीचे सतय के नीचे नीचे कोई बैठा हुआ उसके सर पे गिर तो उसको मैसूस होगा थोड़े भी लग सकती है या आप देख सकते जब गेंद आती है टकराती है किसी जगहें से तो उसको चूट लगती है ठीक है कोई कैच करता तो वह उसकी स्थिति के काण होगे दूसरी हो गई लेकिन जब बैक के कुछ चीज़ चल रही है गाड़ी ज तो ऊसको पटर करते हैं गती के कारण वर वह उसमें कौन शुल रहेगी रहेगी बात करते हैं इसको एक्स्प्लेशन की गती जूर्जा किसी वस्तु की गती के कारण जो कारे करने की छमता आ जाती उस वस्तु में वह है उस वस्तु की क्या होती है गती जूर्जा होती है और यदि M दरुमान की वस्तु V वेग से चल रही है तो उसके अंदर जो गती जूर्जा रहेगी kinetic energy रहेगी के, kinetic energy जो रहेगी वो कितनी रहेगी, वो रहेगी half mv square m यहाँ पर क्या है, उसका mass है v है, velocity और एक बटे, दो mv square यह हमारा क्या हो जाएगा, गति जुर्जा का सुत्र लेकिन बात करें, जब इस्तिती जुर्जा की potential energy की potential energy की बात कर रहा हूं, मैं बचो यहाँ पर, potential energy कितनी रहेगी वो हो जाएगी, m, g, h m for mass, g for gravitational acceleration, और h for the height, मैं लोग कितनी उचाई पर वो वस्तु है, कितना उसके अंदर द्रुमान है, और उस समय गुर्त्य तवर्ण क्या लग रहा है, बात करते है next question की उर, next question क्या गरा, guys, हमारा, करेगी, jet engine किस गटना के आधार पर काम करता है, jet engine आपने देखा होगा किस गटना के आधार पर काम करता है, 4 option आपको given है 4 option में से पहला option हमारा क्या है करेगी, vague का संदरक्षन vague का संदरक्षन, इस क्या ये jet engine का आधार होता है कारी करने का दूसरा option हमारा रेखे समवेग का संडक्षन क्या रेखे समवेग jet engine की गटना को आधार मनाता है, jet engine को कारी करने का आधार प्रतान करता है तीसरा option हमारा तुरंड का संडक्षन, क्या तुरंड संडक्षित रहेगा व्रतिय सम्वेग का संडक्षन रहेगा इन चार उप्षन में से आपका आंसर क्या रहेगा तो हम बात करते हैं इसमें चार उप्षन में से हमारा जो आंसर रहने वाला भू रहने वाला बी रेखे समवेग का सनरक्षन रहता है जैट इंजन जो होता है उसके कारे करने का आधार होता है उसके रेखे समवेग का सनरक्षन बात करते हैं इसके explanation की जैट इंजन जो होता है वो रेखे समवेग के सनरक्षन के नियम के आधार पे कारे करता है और इसका जो आविष्कार करने वाले थे वो वैग्यानिक थे Frank Wittal, कोन थे Frank Wittal, very very important question है ये, jet engine का जो आविष्कार किया बच्चों, वो किशने किया था, Frank Wittal ने किया था, कब किया था, कब का कोई नी पूचता, बट फिर भी दे आन दे लेना, 1937 में किया था, but very very important, jet engine का आ Frank Wittal ने किया था, मोह करते हैं, next question क्यों, विषर्पी गर्षन खालिस्थान होता है, विषर्पी गर्षन खालिस्थान होता है, अब इसकी तुलना कर रखी है, किसके से, सिमित गर्षन के साथ कर रखी है, सिमित गर्षन के साथ इसकी तुलना कर रखी है, तो क्या कर रह रह का दूसरा है कि सिमित गर्षन से थोड़ा कम रहेगा सिमित गर्षन के समान रहेगा सिमित गर्षन से कभी कम या कभी अधिक रहेगा विशर्पी गर्षन सिमित गर्षन से किस साधार पर रहेगा ठीक है तो इसमें हमारा क्या आंसर रहने वाला है इसमें हमारा आंसर रहने वाला है सिमित गर्षन से थोड़ा कम रहेगा विशरपी गर्षन सिमित गर्षन से थोड़ा सा कम रहता है इसके explanation को देखते हैं बचों विशरपी गर्षन सिमित गर्षन से थोड़ा कम होता है पहले हम बात करते हैं फ्रिक्षन होता है गर्षन होता करता है सापिक छिक इस पर्श गती का विरोध करता है सपोज करें ये एक आपके पास सम्तल है और उसके ऊपर ये जो पैन है मेरा ये प्रकार का एक बोक्ष है जब आप इस बोक्ष को इस पे आम खिसकाते हैं तो आपको एक बल लगाना पड़ेगा जो आप जो बल लगा रह पीच अभी लंब पर निर्भर करता है दोनों तलों के ऊपर जो अभी लंब बनेगा जैसे ये सम्तल अभिया ये जैसे आपका प्लेन हो गया ठीक है और ये अमने बना दिया एक बोक्ष ये एक डबबा बना दिया है ठीक है और एक लड़का ये है ये लड़का है वो क्या का देना करना चाहिएए इसको का देना चाहरे है तो एक जो बल रहे गा इस जगह पर वो क्या करेगा वो इसका विरोध करेगा करेगा जो कौन सा बल रहेगा आपका घरशन बल रहेगा इस यो विरोध करेगा अब थेनिक जीवन में ची और हटा है उसरी जुट कर दो को विसरी गर्षन होगा जाता हैं तो सिमित घर्षन वो क्या रहे गा है विसरफी घर्षन से दोड़ा सा कम रहे आरी कि घर्षन सरे में घर्षनह बहुत मैध्पुन इस्थान है प्रत्वी की सटेय पर चलने वाले प्रतेख वह ही संभव कि सेता है या वहान के आधार के बीच गर्षन बल द्वारा ही संभव है देखो गाइज कोई भी व्यक्ति है वो लिख सकता है लिखने का कारण होता है वो गर्षन बल होता है हम किसी गाड़ी को रोक सकते है उसका कारण भी क्या होता है आपका Garshanble ही होता है कोई भी krikhängator वगरा है या खिलाडी है वो खेलता है तो spikes के जुत्ते पहाँता है यानी Garshanble से रोकने के लिए ही पहाँता है ताकि वो फिचले ना जब कोई साथ है बिल्कुल चिकनी हो जाती है तो उसका Garshanble का मान कम हो जाता है तो move करते हैं इनके next question पे बताने को बिच्चों काफी जादा है लेकिन जब मैं special एक-एक topic को लेकर चलूँगा तो मैं आपको अच्छे explain करूँगा अभी इसी पे focus करते हैं गर्षन के संबंद में निमल लिखित में से कौनशा विकल्प सही है गर्षन के संबंद में निमल लिखित में से कौनशा option जो given है आपको वो सही है पहला option है गर्षन गती का विरोध करता है गर्षन होता है वो गती का विरोध करता है क्या बताएंगे आप लोग गर्षन जो ह उर्जा को कोई नुक्सान नहीं होगा उर्जा जैसी वैसी रहगी देखते इसको भी घर्षन से उष्णता का उत्वादन नहीं होता है। सबसे पहले तुम उशनता वाला solution कर देते हैं आतों कैसे रगड़ोगे आपको गर्मी पैदा होगी आतों में ठीक है इसका मतलब चोथा उप्षन तो हमारा बिल्कुल गलत हो गया है उशनता तो पैदा होती है इसके गिरे वे पत्थर को आप ढक्कदा deserve तो आप लोगों को एक उर्जा लगाणी पड़ती है और चाए वो पत्थर हिले या ना हिले बात अलग ओती है लेकिन आपको उर्जा तो निष्ट हो रही है इक में गर्षन क्या करता है उर्जा का नुक्षान करता है कि जाता है छो प्रोपर्ली टाइम एंप नहीं तो Made काम करता है यान यह वी पुशन हमारा गलत हो गया है Sale A है घरन गतिका वरोध करता है बिलकुल सही आंस्वर है यह घर्षन जो होता है वो गती का बिलक्ıkु yoga करता है आप दोड रहे है लगेगा गाड़ी को दोड़ा रहे है जो भी घसनना लगेगा वो क्या करेगा विरोध करेगा इसका अप लिए सकते कि आप टूटे फुटे रोड पह चलाए दिक है या Bye Gef विरोध करता option A हमारा बिल्कुल right रहेगा बच्चों गर्शन बल वह गुण है जिसके कांड दो विशम वस्तूं के मद्ध प्रतिरोधी बल उत्पन होता है जो एक वस्तू को दूसरी वस्तू पर एक वस्तू को दूसरी वस्तू के सापेक्स खिसकने का विरोध करता है लगेगा यह इंदर यह इन आपका मोशन हो रहा हैंशकिस फरीक्ष्ण लगेगा पच्चों इसकी आपोजीट अनुभाव को ओगा मुझ करते हैं बचो next question की और next question क्या करा है भाई हमारा करें कि साधारन लोलक की समय सीमा खलिस्तान पर निर्भर करती है साधारन लोलक यानि शिंपल पैंडूलम इसकी बात कर रहे हैं कि उसका time period समय सीमा जो वो किस चीज पर निर्भर करता है तो भाई आपने देखा होगा कि साधारन लोलक तो आपने देखी रखा होगा 12th class में पढ़ा होगा कभी या फिर आपने वो देखी होगी दिवार गड़ी जिसमें pendulum लगा होता है और इस type से जैसे 12 या 6 बचते हैं तो टन टन की आवाज करने लग जाता है तो इन में से वो किस चीज पे निरवड करता है तो पहला उसन है लोलक की लंबाई पर लोलक बोब के द्रुमान पर लोलक बोब होता है जो उसमें वो लट्टू होता है नीचे नीचे लटका रहता है उसको कहते हैं लोलक बोव यह एक दातू का गोला होता है और लोलक के तन्तू में तनाव तन्तू महलों कि जो जिसकी सायता से उसको लटका आ गया है उसमें कितना तनाव फील हो रहा है कितना स्ट्रेस फील हो रहा है उसके उपर निर्भड करता है यह लोलक की सामगरी पे ल इन चारों में से हमारा कौन सा option रहने वाला राइट बिल्कुल सई option हमारा ए लोलक की लंबाई जो होती है वो साधरन लोलक की समय सीमा को क्या करती है एक्सपीरियंस ड़ करती है अनुभव करवाती है यदि लंबाई में नय बढ़ने वाली एठन रहित बार हीन टोरी के एक स सिरे को गर्षन रहित द्रड आधार से बान दिया जाए तो इस प्रकार बना हुआ निकाय सरल लोलक कहलाता है सरल लोलक का आवर्त काल किस पर निर्भर करेगा बाल को लंबाई पर यानि यह आपका द्रड आधार हो गया बाल को यह आपका द्रड आधार हो गया यह रस्ती हो Simple Pendulum ये Dread आदार हो गया बच्चो Clear बुई बातने किस पर निर्भर कर रहेगा ये दागे की लंबाई पर निर्भर करेगा दागे की लंबाई पर निर्भर करेगा सबसे Important ये ऐसे ऐसे जो गती करेगा इसको ठीक है तो ये गती जो रहेगी इसकी ये किस पे निर्भर करेगी बालकों ये धागे की लंबाई पर निर्भर करेगी बात करते हैं वहें गती गती जो कुछ समय के बाद खुद को दोराती है कोई भी गती जो कुछ समय बाद खुद को दोराती है वहें कौन शी गती कहलाती है कोई भी गती तो को गती को हम बात करते हैं गती तीन प्रकार के होती है पहली गती होती है वह सरल रेखे गती होती है दूसरी होती है व्रतुल तीसरी गती होती है आवर्थ गती लेकिन इन में से कौन सी गती है जो बार-बार अपने आपको दोराती रहती है तो चार आपके प है एक समान या क्या यूनिफोर्म मोशन है गैर एक समान यानि कि अस्वान गती क्या इन चारों में से आपका option कोंड सा रहने वाल है तो बात करते हैं कुछ समय बाद यानि एक इस्थिर point के according कोई अगर गती होती है तो उसको कहते हैं आवर्थ गती जैसे हमने अभी pendulum वाली गती पड़ी है oscillation वाला motion पड़ा oscillation motion इसको बोलते हैं तो वो हमारा रहता कौण सा आवधिक गती यानि कि आवर्थ गती आवर्थ गती होती है वो खुद को अपने दोराती रहती है जैसे कोई भी बच्चा दोड़ता है चलता है कोई भी व्यक्ती चलता है तो उसके हाथ इस टाइप से चलते हैं तो यह एक उसका motion हो गई एक उसकी भई पोजिशन हो गई और उस पोजिशन के बार बार उसके हाथ इस टाइप से हिलते हैं, तो ये हाथ हिलने वाली पोजिशन जो हो गई है बच्चों, वो किस कैसी हो गई है, वो आपकी आवर्थ गती वाली हो गई है, आपने देखा हो गई एक जूला लटका होता है, पेड़ के डाल के, तो पेड़ के डाल के जो जूला लटका हुए है तो वो इस प्रकार से गती करता है और बार-बार इसी मोशन में गती करता है तो यह कैसी गती होती है वह गती जिसमें कोई वस्तु या पिंड एक निश्चित समय अंत्राल पर और एक निश्चित पत पर निश्चित समय अंत्राल रहेगा इनका और पत भी निश्चित हो जाता है फिक्स इनका पैथ हो जाता है और खुद की गती को दोराता है इस प्रकार की गती आवधिक या आवर्त गती कहलाती है वह गती जो कुछ समय बाद खुद को दोराती है उससे गती कहा जाता है ओके ये तो एक्स्टा हो गए ठीक है फिफ्टी नमर कोशन क्या कह रहा है निमले लिखीत में से किसके पास गुर्तवा कर्शन नहीं होता है किसके पास खुद का गुर्तवा कर्शन बल नहीं होता है तो बच्चों कोई भी चीज जिसके पास द्रुमान होता है जो प्राकर्तिक होती है उनके पास क्या होता है गुर्तवाकर्शन होता है तो बात करते हैं प्रत्वी प्रत्वी क्या है एक प्राकर्तिक ग्रह होता है इसके पास गुर्तवाकर्शन होता है शुक्र भी एक प्राकर्तिक ग्रह है इसके प दबास खुद का पोई भी गुर्टवाक्रशन नहीं होता है कि अक्रत्रेश कौन से होते हैं कुछ उप्ग्रह प्राकरतिक होते हैं जैसे हमारा चंद्रमा और पृत्वी के कख्षे मार्ग में जो डाल दीए जाते हैं तो प्रत्वी के चारोर गति करते रहते हैं वो करत्रिम उपग्रे कहलाते हैं इनमें गुर्त्वाक्रशन नहीं होता है यह वैज्ञानिकों को दौरा बनाए गए होते हैं और काम क्या करते हैं ब्रमाद के बारे में जरानकारी प्राप्ट करने के लिए और प्रत्वी के संचार माध्यम के लिए इनका उपयोग किया जाता है कैसे छोड़ा जाएगा इनको रोकेट के द्वारा अंत्रिक्ष में बेजा जाता है रोकेट के माध्यम से इनको अंत्रिक्ष में छोड़ा जाता है और प्रत्वी के कक्षा में इनको इस्थापित कर दिया जाता है प्रत्वी के कक्षा में इस्थापित करने के बाद जैसे जैसे प्रत्वी गती करती रहती है कि उसकी साथ साथ उसको गती करते रहते हैं किलियर हुई बाते और गुर्तव आकर्षन बल जो होता है उसको हम थोड़ा से डिफाइन कर देते हैं गुर्तव आकर्षन दो कणों के बीच कायरे करने वाला आकर्षन बल होता है और उन कणों के द्रमानों के गुननफल तथा समानपाती और उनके बीच की दूरी के वर्ग के व्युत करमानुपाती होता है अगर गुरुत्वाक प्रशन बल की बात करें कैपिटल जी की बात करें तो बालकों क्या होगा दो पिंड है तो M1, M2 उनके तो क्या रहेगा समानुपाती और उनके तो क्या रहेगा समानुपाती और इन पिंडों के बीच में जो दूरिया है यानि एक print ये है जो M द्रॉमान का है दूसराaltont ये है जो M2 द्रॉमान का है और इनके बीच के जो दूरी है वच्चों वो अगर R है तो उनके बीच में लगने वाला गुरत्वाकरशन बल कितना रहेगा तो गुर्तव आकरशन बल का मान, यानि कि जो सारवत्रिक गुर्तविय बल रहेगा, वो क्या रहेगा? उन दोनों के दिये हुए द्रवमानों के गुणनफल के समानुपाती और उनके बीच की दूरी, यानि आर, आर के क्या रहेगा? वर्ग के वितकरमानुपाती रहेगा. हlar next question क्योंकर करें इस तिर गते रही एक रेल गती जो है रेल गाडी को इस तिर एक समान गती है उसमें बैठा है यातरी और यातरी क्या करता है गेंदृक्ता है जो लंग वत ऊपर की दिसा में गेंद फैंकता है अब वह गेंद कहां पे गिरेगी कोई आतरी है ट्रेंड में बैठा हुआ है वह यह आपकी ट्रेंड है ठीक है और इसमें इस सीट पे कोई आतरी बैठा है वह यह बैठ गया यातरी अब इसके आत में कोई गेंद है इसने उपर फैंकी अब ये गेंद गिरेगी कहां पे? तो गेंद कहां गिरेगी? जब गती इसकी एक समान है क्या यात्री के आत्रों में क्या यात्री के सामने क्या यात्री के पीछे वहां रेलगाडी के गती के दिशापर निरभर करता है तो गाइच, अब तुम कहोंगे sir सर यह क्या कोशन हुआ इसमें ट्रेन में गेंद वो कहां पर गिरेगी निचे गिरेगी सर बैइ कोशन ऐसे ही आते हैं रेलवे के स्पेशलिस्ट कोशन है रेलवे के जो एक्जाम होते हैं जो पिछले साल हुए थे 2017-18 के बीच में हुए थे वह या उनमें ऐसे कोशन बंफर कोशन खुए पतर बंफर बरबरrick के न अदे और उसी का स्लेक्टर zone यहां पर सीडीज करवा रहा रहा हुं ये तो अब इनके पारेम यरुझें हैं 가為 सरी दना हलका कोशन बच्चे जहां पर को रिवे कोशन होते हैं तो ऑस लेंखिशीं को नहीं या आते हैं वो तो सभी IM पिल्कुल अलके कोशन होते हैं वहां पर ज्यादा इंटलीजेंट बच्चे होते हैं और गलत ओप्षन फिल कर देंगे ठीक है और वहीं उनके पीछे रहने का कारण बन जाता है बात करते हैं 51 नमबर कोशन में तो इन में से वह गेंद कहां गिरेगी तो यात्री के हाथों में गिरेगी यात्री के सामने गिरेगी यात्री के पीछे या रेल गाड़ी की गती की दिशा पर जब गती स्थिर गती की है तो इसका मतलब गेंद उसके रेल गाड़ी की जो गती है वो उसके गेंद के गिरने पर किशी प्रकार से प्रभावित नहीं कर सकती है अब वो उसको उपर फैक रहा है लंब वथ गती में तो वापिस निच्छे की और उसी जगह में आएगी यानि इस व्यक्ति के हाथों में ही आएगी यात्री के हाथों में आएगी लेकिन यहां पर उसको एक कंडिशन ओर देनी चाहिए थी एक जो ट्रेन वो बंद है और बंद अगर रहेगे तो वो उस पर हवाका और अन्य जो रुकाउट है उस पर किसी प्रकार से क्या नहीं कर रही है निर्भर नहीं कर रही है उसकी रुकाउट है उसको किसी प्रकार से प्रवर्तिन शील आपको बता दू जी क्या होता है गुरुत्वे त्वर्ण हमारे साइंच में जी को गुरुत्वे त्वर्ण इंगलिश में जी फॉर ग्रल हो सकता है ग्रेपस हो सकता है लेकिन हमारे साइंच में जी फॉर होता है गुरुत्वे त्वर्ण तो गृत्वय त्वन का मान न्यूंतम कब होता है आपको तीन जगें दे रखी हैं विश्वत रेखा पर उत्री दुरू पर और दक्षणी दुरू पर किस जगें पर जी का मान न्यूंतम होता है जी का जो मान होता न जैसी ये प्रत्वी है यह आपका उत्री दुरू हो गया यह आपका दक्षनी दुरू हो गया और यह आपकी विशुवत रेखा हो गई विशुवत रेखा कहां पर जी का मान रहेगा सबसे कम तो बच्चों जी का मान जो होता है विशुवत रेखा पर सबसे कम रहता है उत्री दुरूपे और दक्षनी दुरूपे सरवाधिक रहता है ठीक है विश्वत रेखा पर क्या रहेगा सबसे कम सरवाधिक कहां रहेगा दुरूओं पर क्या रहेगा सबसे सरवाधिक होता है यहाँ पर भी सरवाधिक रहेगा end my dear student जो विश्वत रेखा होती है यानि ये वाला area ठीक है ये वाला जो area है यहाँ पर आपका जो गुरुत्य त्वर्ण यानि G वो क्या रहेगा बच्चों सबसे कम रहेगा सबसे कम रहेगा इसे इलाके में ठीक है अब मैं आपको एक चीज और पताना चाहूंगा इसमें जो वेट होता है डबलू उसका फोर्मूला होता है एम गुणा जी डबलू यानि की बाहर किसी का कोई बाहर देखेंगे तो एम इंटू जी होता है इसमें इसमें उसका फोर्मूला होता है उसी का फोर्मूला एम जी होता है मतलो उसका मास कितना है और जी मतलो कि गुरुत्वे त्वन कितना है तो जहां पे गुरुत्वे त्वन सरवाधिक रहेगा वहां पे उसका वजन सबसे जादा रहेगा और जहां पे गुरुत्वे त्वन क्या रहेगा सबसे कम रहेगा गुरुत्वेत्वन जहां पे कम रहेगा वहां पे उसका भार सबसे कम रहेगा इस प्रिशन को दूसरे तरीके से भी पूछ सकता है किसी व्यक्ति का सबसे अधिक भार कहां होगा और किसी व्यक्ति का भार सबसे कम कहां अनुभव होगा तो सरवाधी के जो बाहर रहेगा वो उसके दुरूओं पे निर्भर करेगा च्योंकि उसका बोड़ी जो मास है वो तो चेंजेबल नहीं है मास होता वो सारवत्रीक होता और सबी जगें एक समान होता है चाहे उसको अमेरिका में छोड़ दो चाहे उसको नेपाल में छोड़ दो चाहिए उसको प्रत्वी से बाहर कई पे ले जाके छोड़ दो तो मास जो रहेगा द्रॉमान जो रहेगा वो एपरवर्तिन शील होता है और वो नियत रहता है बात करते हैं जी की जी होता वो अलग-लग स्थिती पे बदलता रहता है अगर कोई विश्वत रेखा पर तो उसका कम रहेगा बात करते हैं अगर जी अगर कम है तो वेट भी कम हो जाएगा जी अगर जहां पर अधिक है तो वहां पर वेट भी जादा हो जाएगा यानि दक्षणी दुरूओं पर तो क्या हो जाएगा भाया वेट बढ़ जाएगा और आप जब आओगे विश्वत रेखा वाले इलाके में वहाँ पर वेट क्या हो जाएगा बच्चों कम और उसको वेट कम करना है तो वह कहा जाएगी वह विश्वत रेखा पर आके अपना वजन की जाँचे करवाएगी मू करते हैं नेक्स्ट कोशन की ओर नेक्स्ट कोशन हमारा क्या कह रहा है एक व्यक्ति तुला की मदद से अपना वजन चैसो न्यूटन मापता है वजन जो होता है वो Newton में मापा जाता है 600 Newton मापता है यदि वह व्यक्ति एक 5 मिटर पर सेकंड की गती से उपर जा रहे lift में उसी तुला पर खड़ा हो जाता है यानि उस lift के अंदर उसने वह तुला भी रख दी और उस तुला के उपर वह खड़ा भी हो गया और जो lift की गती है dear student वो है भईया कितनी 5 मिटर पर 30 सेकंड पर सेकंड तो तुला में दर्शाया गया भार क्या रहेगा अब क्या भार में कमी आएगी या वर्दी होगी देखते हैं भईया उप्शन क्या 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 कह रहे है क्या रहे है कि 600 newton से भार कम हो जाएगा 600 newton से भार अधिक हो जाएगा और 600 newton के समान हो जाएगा या 0 के समान हो जाएगा my dear student w equals to हमने अभी अभी बताये था mg और g यहाँ पर क्या रहेगा m into a plus g इसको समझते है a plus g क्योंकि total acceleration a for the that is for the object जो object उसका acceleration कितना हो रहे है और g यहाँ पर gravitational acceleration है तो gravitational acceleration तो सभी की स्थीति में समान रहेगा लेकिन उस object का acceleration क्या है यह भी माहने रखता है तो इस स्थीति में my dear student जब वह लिफ्ट है वो 5 meter per 30 second की रफ्तार से जा रही है it means वो एक समान गती से जा रही है 5 meter per 30 second एक समान गती होगी जब उसकी गती में कोई परिवर्तन ही नहीं हो रहा है प्रारंबिक वेग और अंतिम वेग में कोई परिवर्तन ही नहीं हो रहा है तो उस इस्थीति में वह यह त्वन जो होता है acceleration जो होता है उसका मान क्या हो जाएगा 0 हो जाएगा यानि एक ही value क्या हो जाएगी dear student 0 हो जाएगी 0 प्लस G 0 प्लस G यानि कि mg जो कि पहले बार था उसी case में हो गया न यह तो पहले बार बार था यानि 600 newton और 600 newton अब हो जाएगा तो इन option में से हमारा कौन सा हो जाएगा 600 newton के समान यानि जितना उसका वेग था उसी के समान लेकिन जब उसके वेग में परिवर्तन होता है उसके त्वन में व्रदी होती है जब त्वन में व्रदी होगी तो उसका बार 600 newton से बढ़ जाएगा जो तुरण में कमी होगी, यानि मंदन होगा, तो 6 निटिन से उसका वजन कम हो जाएगा, मुझ करते बचो नेक्स्ट कोशन की और, next question क्या कर रहे dear student कर रहे कि ऐ प्रियुक्त किताब जो किताब आपने कामी नहीं ली है कर रहे लिए दो वर्ष के लिए self पर बनी रही दो वर्ष के लिए आपने self पर रख दी और वहीं पर गिरी रही हूँ जब तक उसे अटाया नहीं गया था, यह किसे का एक उधारण है, जब तक आपने उस self बरसे उस किताब को अटाया नहीं, बहुत बार होता है, जब तक परिक्षा नहीं आती है, बरती नहीं आती है, तब तक हम किसी किताब को अटाते नहीं है, चाहे दूर लगों, चाहे और Newton की गती का प्रथम नियम है और Newton की गती का रिद्या नियम है या फिर ucharist,ुड़वत्य मुद्या नियम का नियम नुसरो षह नहीं में बिद्धच करता है। प्रत्म नियम जड़त्व का नियम भी कहते हैं और जड़त्व की प्रिवासा गैलेलियों ने दी थी और हम इसको समझते हैं कि जड़त्व का नियम क्या कहता है यानि कि प्रत्म नियम हमारा क्या कहता है कोई भी वस्तु जो है जब तक उस जगहें पे गिरी रहेगी जब तक उसको परिवर्तन को क्या करते हैं विरोध करते सदय कोई बी किसी नेता कोई लगा लो कोई अपने पद से नहीं इटना चाहता है ठीक है चाहिए कोई teacher है हमें हमें किस पद पर किसी ने स्थापित कर दिया तो हम भी अपने तो यहां पर कुण सा नियम लग रहा है जडत्व का नियम भी कहते हैं इसको क्या बता का नियम भी कहते हैं क्लियर होई बइए भई और पर बस लिए और यह से मैंने बता दिया है जड़त नुटन का प्रथम निया क्या तक कोई भी इस्तिर वस्तू जब-तक इस्तिर रहेगी जब-तक उसके कोई बाई ये बल आरोपित नहीं किया जाता है और अता ये इस प्रेश्ट कोई भी वस्तू कितने भी वर्सों तक वहीं पढ़ी रहेगी जब तक उसे वहां से अटाया नहीं जाएगा किलेर हो गई होगी बाते हैं मुझ करते बचों नेक्स्ट कोईशन की और कहले कि मैं दिवार पर एक मारने के लिए गेंध फैकता हूँ अब ये उधारन किसका है देखे बच्चों आंसी ग्रूफ से न्यूटन के गती का प्रथम नियम लग रहा है और न्यूटन के गती का द्वित्य नियम भी लग रहा है करें कि थोड़ा सा तो गती का द्वित्य नियम और प्रथम नियम दोनों लग रहे हैं बात करते हैं ब आपने ताकत से अपने ऐसको थांगता का उसी व Els से वापिस आने के कोशिशव करती है तो इसमें नियमं कि इस पी इसलों डो रहने वाला है नियमं को और कि आप पर थेंगा और नियमं कर देते नियमं भी है करेंगी न्यूटन की गती के तृतिय नियम न्यूटन की गती के तृतिय नियम का उधारन है तृतिय नियम को किरिया प्रतिकिरिया का नियम भी कहते हैं और इसके अनुसा प्रतेक किरिया थोड़ा से स्पेसलाइज कर देता हूँ प्रतेक किरिया के बराबर प्रंतु दिशा में विप्रीत प्रंतु विप्रीत दिशा में क्या होती है का प्रति किरिया होती है जैसे आप बंदूख चलाते हो तो गोली निकलने पर बंदूख जो होती है उस गोली को तो आके की तरफ मैंकेगी लेकिन धक्का जो लगेगा व बंदूग चलाने वाला होता है उस वक्ति के कंदे के उपर लगता है और जिससे उसकी बंदूगर पिछे की और क्या करेगी धक्का मारेगी तो आप अगर नाव से कूदते हो चलती वी नाव से कूदते हो तो आप तो नाव से आगे की और कूदे हो लेकिन नाव पिछे की औ और हटती है ये उसकी किरिया का प्रती किरिया हुई है जो करते बचों नेक्स्ट कोशन क्यों एक गतिशिल बस में अचानक ब्रेक लगाने से सवारी आगे की और जुक जाती है यह किश्णियम का पालन करता है बस चल रही है बच्चे बैठे हैं आपकी माँ भी कहती है बैठ तो अब इसमें तुमें नहीं पता था न यह वाली घटना भी कोई नियम बढ़ सकती है सबने कि यह हो गए ऐसा तो चोगि हम तो रुक नहीं सकते हैं लेकिन हमें यह नहीं बता है एकजाम में भी ऐसे कोसन आ जाते हैं तो देखें भाई यह क्या कहता है यहां पे हमारे नू कोई वस्तु वस्ता होती नों आपको बल लगाना पड़ेगा अदर उसका विरोध तो वो गती करती रहेगी लेकिन जैसे आपने बच्चों जैसे आपने उसका विरोध किया जैसे यह सपोड़ेट दिश्वन इस है और बड़ा खुश हो रहा है यह अब यह भाईया जी बैठे हैं शीट पे शीट पे बैठे हैं आप ड्राइवर अंकरने लगा दिये ब्रेक अब जैसे ब्रेक लगे पूरी वोड़ी थी ना वो गती के अवस्था में थी लेकिन एक्च्वल में क्या थे इसके जो कमर से नीचे वाला इससा था यह तो था बसके संपर्क में ठीक है जैसे ब्रेक लगे यह नीचे वाला इससा तो रुक गया वहीं पे और जो वोड़ी उसका भी जो कारण होता वो गती का कौन सा नियम है प्रत्थम नियम है बच्छों न्यूटन की गती का प्रत्थम नियम है मुझ करते हैं बाल को next question की और बच्छों अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही है मैं explanation बिल्गुल अगर अच्छे से कर रहा हूं आप लोगों को किलियर हो रहे है पॉइंट्स तो इन चीजों को शेर कर दें च्योंकि इन से हमें motivation मिलता है और हम और अच्छा energetic जो material हो क्या वो आपको provide करवाएंगी बात करते हैं अगले question में इसी का explanation न्यूटन के प्रत्थम नियम के अनुसार वस्तु अपनी प्रारंभी कविस्ता को बनाई रखना चाहती है जैसे मैंने बता है ना बह अचानक बस रुखने पर उसमें बैठे याद्री आगे की और जुक जाते हैं इसे जड़त का नियम भी कहते हैं कि लिए रुवागाईजिए 57간 Question क्या करा हमारा करे है कि नियम लिखित में से कौन सा रासानिक प्रिवर्टन का एक उधारण है कोल सा रासानिक प्रिवर्टन का उधारण है तो पहला उसना है आइसक्रीम का पगलना आइसक्रेम जमी हई है पगल रही है तो आइसक्रीम इतलो-चाहे जमी हुई हो बात से तो कोई फर्रक नहीं पड़ता है केक का पकाना केक अगर कच्छा तो इसका टैस्ट डिफरेंट रहेगा केक पका वह तो हमें यमी लगता है स्वाधिष्ट लगता है पानी का भाफ में परिवर्तन बैप पानी अगर पानी है तो लिक्विड स्टेट में तो वाटर और अगर वह वाफ में तो उसको जलवास पकाएंगे लेकिन उसका molecular state जो है molecular formula उसमें कोई परिवर्तन नहीं होता है दोनों ही condition में वह एस्टो ही कहलाता है बिजली के बलफ का जलना बिजली के बलफ को जब हम जलाते हैं तो वह क्या होता है गरम ओके जलता है और गरम जब होता है तो वह प्रिकास को भी उत्पन करता है जो उसके अंदर तंतू होता है ठीक है बिजली के अंदर तो तंतू होता है तंगस्ट जो राशानिक परिवर्तन का एक उधारण है, तो option number A, sorry B, केक का पकाना, केक का पकाना जो है वो राशानिक परिवर्तन का क्या है, उधारण है, केक पकाना, रोटी पकाना, सब्जी पकाना, या फिर फल का पकना, ठीक है, जितने भी पकने वाले हैं, वो सारी चीजें क्या है रासानिक परिवर्तन का उधारण है किलियर हुई बाते बोतिक परिवर्तन वह होता है जिसमें परिवर्तन के कारक को अगर आप हटा दोगे तो पदार्थ पुर्व अवस्ता में प्राप्त हो जाए यानि बलफ को आपने जलाया स्वीच ओफ किया बलफ वापिस बुझी आएगा आपने बारफ को जो भी आईस क्रीम है उसको अपने फ्रीज से बाहर निकाला पिंगलें लगई वापिस फ्रीज में डाला तो वापिस जम जाएगी ठीक है या जलवास से अगर पानी को गरम किया तो भाप बन गई पानी को ठंडा गया तो भाप से वापिस पानी में आ जाएगा लेकिन जब आप उसको केक को पकाते हो तो अगर आप बंद कर दो पकने के बाद आप उसको बंद कर दोगे ओवन वगेरा को तो क्या वापिस केक उसमें कच्चे वाले केक में चला जाएगा नहीं जाएगा इट मीन स्वाम पे क्या हुआ है रासानिक परिवर्तन हुआ है रासानिक परिवर्तन वह है परिवर्तन इसमें पदार्त को पूर ववस्ता में प्राप्त नहीं कर सकते हैं इस परिवर्तन के पश्चात, पदार्त के बहुतिक राशानिक गुण बदल जाते हैं, आइस्क्रीम का पिंगलना भी इसका एक उधारन है, आइस्क्रीम का पिंगलना, पानी का बाप, बनना, बिजली के बलव का जलना ये बहुतिक परिवर्तन के उधारन है, और केक का पक् प्रतिपादन किस ने किया है, पहला उप्षन आपके पास Newton, दूसरा उप्षन है Archimedes, C उप्षन है John Dalton, और D उप्षन है Kepler, तो my dear student इसमें जो आंसुर रहने वाला है, वो आपका रहने वाला कौन सा? Archimedes, Archimedes उसने जल उत्पलावन के बल, जो सिद्दान था, उसको प्रतिपादन किया था, जल उत्पलावन को नियम होता, वो क्या कहता करेगी, जब कोई भी वस्तु अतर किसी द्रव में पूरी आंसी ग्रूप से डबोई जाती है, तो उसके भार में कुछे कमी अनुभव हो होती है, यानि कोई भी वस्तु आप जल में डबो रहे हो, तो उसके, जितना उसका भार है, उसका, उसने कुछ जल अगर भार की और प्रतिष्था पित किया, निकालना है, तो वो क्या कहेगा, वो कुछ हलकी हो जाएगी, कितनी हलकी होगी, जितना उसने जल को भार की और किलिए जो भी तैरने वाले तैराक होते हैं, वो अपने हातों से, कह, सुरी, तैराक जो होते हैं, वो क्या खारते हैं? रहे ही का ओकिक जाए जिससे झाल की सत्या पर बने रहें? 03. region लोहे की छोटी गोली शेप समझ सकते हैं या फिर कई बर ऐसा बोला जाता है कि लोहे के एक छोटी इसी जो कील होती है या फिर जो पिन होती है वो डूब जाती है जबकि बड़े-बड़े जाज होते हैं पानी में तैरते रहते हैं तो यहां सिद्धान्थ निवन में से किस वेक्यानिक के सिधान्थ पर आधारित है. जश्ट अभी बताए लोहे के चोटी गोली पाने में डूब जाती है, पिलवन के सिधान्थ पर कारे करता है. लोहे की गोली का भार उसके द्वारा गए अटाए गए जल के बार से अधिक होता है जो जल है वो कम अठ पाता है लोहे का बार अधिक रहता है गोली का बार अधिक रहता है इसलिए वो डूब जाती है जबकि जो जहाज होता है वो अपने भार से अधिक जल को नीचे से हटा देता है इसलिए वो जल पे क्या खरेगा बच्चों तैरता रहता है किलियर हुई बाते आखरी कोस्टन आज का कहरे है कि निम्न में से कौनशी किरने वायूमंडल में उपस्तित ओजोन परत द्वारा अवसोसित कर ली जाएंगी ओजोन परत द्वारा क्या कर ली जाएंगी अवसोसित कर ली जाएंगी तो कौनशी वो करने हैं जो ओजोन परत द्वारा अवसोसित कर लेती है My Dear Student Option 1st हमारा पैरा बेंगनी B Option हमारा द्रेशय तरंगे C Option हमारा रेडियो तरंगे D Option है गामा तरंगे तो इनमें से कौन सा Option हमारा राइट आंसर है तो ओजोन परत जो होती है वो अल्ट्रा वायलोट जो क्रेणे होती है जो सन से आती है करती है उनको क्या करती है जो कि ये पैरा भैंगने कीनने होते से स्किन समंदी रोगों को उत्पन करती है और ओजों प्रत्या जो हम घृ सकते हैं, उज़ोन प्रत होती का हैं, तो my-year student, इस में सबसे important यहीं है, और जोन प्रत होती हो, वायू मंदल के समताप मंदल में इस्थित होती है, कहां पे इस्थित होंगी, समताप मंदल में होंगी, और जोन प्रत क्या करेंगी, पैरा बैंगनी किरणों का आउसोशन करेंगी अब ये कहां से आती है सूर्य से आने वाली हानिकारक पैरा बैंगनी विकरणे होती है क्या उत्पन कर सकते हैं क्यों इनको आउसोशित करना जुरूरी है जो कि पैरा बैंगनी किरणे My Dear Students, Tuecha Cancer, Thrusty Hinta और Tuecha का जलना जैसे रोगों का कारण बनती है मानवीय किरिय अकलाब मानवीय किरिय अकलाब से क्या हो रहा है वही मानवीय किरिय अकलाब द्वारा वायू मंडल में प्रेशित कलोरो फ्लोरीन कारवन कलोरो फ्लोरो कारवन, CFC CFC दूसरा हाइड्रो क्लोरो फ्लोरो कार्वन, HCFC, कार्वन टेट्रा क्लोराइड, ये ओजोन प्रतों को नुक्षान पहुंचाते हैं, ये ओजोन प्रतों को नुक्षान पहुंचाते हैं, उसके मोटाई को कम करते हैं, जिससे पैराविंगनी किरेने जो होती हैं, वो आनसी ग्रूप से इस सत्य के अंदर गुषने की कोशिस करते हैं, गुष जाती हैं, और जिसके कार्ण हमें तुचा कैंसर और तुचा का जलना दरिष्टी हींता जैसे रोग है, वो अनुभव होते हैं हमारे आसपास के व्यक्तियों को, तो गाइज आपको ये चीजे मिलती कांस हैं, जैसे आपकी फ्रीज है, एसी है, ये जो चीजें होती हैं, उनमें CFC, HCFC, ऐसी चीजें गैसे होती हैं, वो यूज की जाती हैं, जो प्रतेक चीज वाई मंडल के लिए खतरना होती है, जो वाई मंडल की इस्थिती को परिवर्तन करने की कोशिस करती है, तो माइडियर स्टुडेंट ऐसी चीजों का अवोईड करें, ठीक है, तो आज की जो कोशन्स थे, उसको हम अपने यहीं पे विराम देते हैं, मैं ये आदर्स कोशन और बैटर कोशन आपके लिए अवलेबल कराऊं, तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार, धन्यवाद, और आज की क्लास को यहीं पे विराम देते हैं, आप इस वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा लाइक करें, सेर करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो मैं डियर स्टुदेंट सब्सक्राइब जरूर कर लीजी, नमस्कार!